Hello Friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी और लाजवाब नाश्ता लेके आई हूँ, जो कि बना है सूजी और आलू से। इसे फटाफट से आप बना के तैयार कर सकते हैं, सुबह का नाश्ता हो या शाम को, या बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है और आपको बड़ों, बच्चों क्या बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम ले लेंगे एक छोटा चम्मच कोई भी कुकिंग ऑयल, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच हम ले लेंगे जीरा और एक चम्मच हम ले लेंगे सफ़ेद तिल। अगर आपके पास है तो सफ़ेद तिल ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है और क्रिस्प भी आता है नाश्ते में, एक अच्छा सा फ्लेवर इसमें निकल के आता है। इसको हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। जब अच्छे से मतलब थोड़ा सा जैसे तड़का तैयार हो जाता है, उस, उस दो मिनट ये या एक मिनट तक आप इसे ज़रूर से ज़रूर पकाइएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो हरी मिर्ची। दो हरी मिर्ची को हमने बारीक कट कर लिया है और ढेर सारा धनिया हम ऐड करेंगे। अगर आपको पसंद है तो धनिया ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। धनिया से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और धनिया बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। सर्दियों का सीज़न है तो धनिया तो अवेलेबल होती ही घर में। और एक मैंने शिमला मिर्च लिया है, उसको आधा ले लिया है, आधे को हमने कट कर लिया है, बारीक कट कर लेना है। आ, और इसमें अब हम और कोई भी सब्जियां ऐड नहीं करेंगे। अगर आपको ये बहुत ही कम सब्जियों में, बहुत कम मसालों में ये बना के हम नाश्ता तैयार करने वाले हैं। चिली फ्लेक्स हमने एक छोटा चम्मच ऐड कर दिया है। दो हमने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उन्हें बॉयल करके और उसे मैश कर लिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके इसमें खूब अच्छा सा इसका हम पेस्ट बना लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसको हम अच्छे से भूनेंगे आलू को, तो इसका जो कच्चापन या जो खुशबू होती है वो सारी निकल जाएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आ जाएगा आलू को भुन, आलू के भुनने के बाद। देखिए हमने कितना अच्छे से इसको भून लिया है और जो भी इसमें गुलटियाँ भी रह जाती हैं तो वो भी उस जब मैश करने में निकल जाती हैं। इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसको फिर से मिक्स कर देंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार होगा दोस्तों। आप देखते रहिए, देखिएगा कि ये कितना अच्छा नाश्ता बनके तैयार होता है। एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार होगा। आलू को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे, वो भूनेंगे भूनेंगे तो इसका जो सौंधापन है वो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर भी निकाल के आएगा। इसमें हम जिस बर्तन से हम पानी ऐड करेंगे उसी से सेम बर्तन से ही हम सूजी ऐड करेंगे। मैंने आधा कप पानी लिया है तो आधा कप ही हमने सूजी लिया है।
इसको अच्छा चटपटा सा टेस्ट देने के लिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है एक नींबू का रस। अगर आपके पास है तो ज़रूर से ज़रूर ऐड कीजिएगा, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं या इसकी जगह पे आप दही भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। नहीं पसंद है तो आप पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं या विनेगर भी इसमें एक बड़ा चम्मच आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको हम अच्छे से चलाते रहेंगे जिससे इसमें गुलठियाँ ना बनने पाएँ। बराबर चलाते रहेंगे। अगर गुलठियाँ पड़ जाएंगी तो नाश्ता नहीं अच्छा बन पाएगा और बनने में थोड़ा सा जैसे वो रहता है तो बहुत ही बेकार लगता है। तो इसको हम अच्छे से चलाते हुए इस तरीके से एक डो फॉर्म में तैयार कर लेंगे। आलू के साथ सूजी भी फूल जाएगी। अगर हम बिना आलू के जैसे बनाते हैं तो उसमें हम दो कप पानी लेते हैं और एक कप सूजी लेते हैं, लेकिन हमने आलू के साथ में इसे पकाया है तो हमने सेम क्वांटिटी में ही पानी भी लिया है और सेम ही सूजी ले लेंगे, क्योंकि आलू एब्जॉर्ब कर लेता है, सूजी को फूलने में मदद कर लेता है। सूजी डो तैयार हो चुका है। अब हम एक थाली ले लेंगे, उसमें हम को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे जिससे कि वो चिपकने चिपकने ना पाए और डो हमारा अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद ही, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है, हल्का सा गुनगुना हो रहेगा तभी हमें इस नाश्ते को बनाना है। इसको हम इसमें डाल देंगे और रूम टेम्परेचर में ही रख देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद ही ये जल्दी से ठंडा हो जा, हो जाएगा। ये इस तरीके से हम इसको थाली में फैला देंगे। बहुत फटाफट से देखिए अभी ठंडा हो जाएगा। बस दो मिनट के बाद हम देखते हैं, ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं, ये ठंडा हो चुका है। बस हल्का सा गुनगुना रहे तभी हमें इसे बनाना है। इस तरीके से अच्छे से इसको हम मसलने के बाद इसका हम एक टिक्की का शेप दे देंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, टिक्की का दे सकते हैं या कोई भी आपको जो पसंद हो वो आप उस तरीके का शेप दे सकते हैं। मैंने टिक्की का शेप दिया है, इसे पकने में थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से हम बना लेंगे, सूजी की बात छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। सारा हम नाश्ता इस तरीके से तैयार कर लेंगे। दोस्तों वीडियो तो अगर थोड़ी सी भी आपको पसंद आती हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। अगर थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो इसे फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि नाश्ता जो होता है इस ठंड के मौसम में नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है और बारिश का मौसम हो तो ये इस तरीके के थोड़े छोटे छोटे जो छोटी छोटी भूख लगती है उसमें जो स्नैक्स बनते हैं वो बहुत ही लाजवाब होते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरीके से हम सारी टिक्कियाँ बना के तैयार कर लेंगे।
ये देखिए, आप सिलेंडर का शेप दे सकते हैं या स्क्वायर शेप दे सकते हैं, जो आपको पसंद हो। सारी टिक्कियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। अब इसे हम सेलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम सेलो फ्राई करने वाले हैं। इसमें जो भी जितनी भी टिक्कियाँ आ जाएंगी आसानी से उतनी हम इसमें डाल देंगे और इसे उलटते पलटते ही ब्राउन कलर का होने तक इसे हमें पका लेना है। एक स्पून की मदद से इसे हम पलट देंगे। दो से तीन मिनट के बाद इसको हम ऐसे पलट देंगे और ब्राउन होने तक पका लेंगे। ब्राउन होने तक पकाएंगे क्योंकि और सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को हमको लो टू मीडियम ही रखना है। हाई फ्लेम पे अगर हम पकाएंगे तो ऊपर से क्रिस्पी हो जाएंगे और अंदर से ये कच्चे ही रह जाएंगे। तो इस ऐसे हमें नहीं करना है, लो टू मीडियम पे ही पकाना है। देखिए आप चाहें इस देखिए इस तरीके का जब कलर आ जाएगा तब हमें इसे निकाल लेना है। नाश्ता हमारा बनके तैयार है। दोस्तों अगर मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। मैं इस तरीके की आसान सी रेसिपीज लाती रहती हूँ। देखिए सेकंड बैच भी तैयार हो चुका है और सारा नाश्ता देखिए बनके तैयार हो चुका है। आप हमने टमाटर की चटनी के साथ इसे सर्व किया है। आप चिली सॉस के साथ, टोमेटो सॉस के साथ या इमली की चटनी के साथ, जैसे भी आपको पसंद हो, या बिना चटनी के भी आप इसे चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। देखिए कितना ऊपर से क्रिस्पी बना है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट है। दोस्तों नाश्ता बहुत बहुत ही लाजवाब बनके तैयार हुआ है। एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने एक्सपीरियंस मुझे मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। बाय।